नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है GYANADDA में। मैं हूं शेफाली और आज के इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट updates के बारे में जो कि है PhD Admission के रिगार्डिंग। यूजीसी काफ़ी सारे चेंजेस लेके आ रही है पीएचडी में एडमिशन के रिगार्डिंग और उन्हीं सारे चेंजेस में आज की डेट में यानी कि 9 सितंबर को एक नया मैंडेट, एक नई guidelines यहाँ पे जारी करी गई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि पीएचडी में अगर आपको एडमिशन लेना है तो 60% यहाँ पे सीट रिजर्व की गई है net jrf स्टूडेंट्स के लिए। मतलब अगर आपका net jrf हो जाता है तो आप डायरेक्टली पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं, सिंपली आपका इंटरव्यू क्वालिफाई करना होगा। लेकिन अगर आपके पास में net jrf नहीं है फिर भी आप पीएचडी करना चाहते हो तो 40% आपके लिए भी सीट्स यहाँ पे रिजर्व्ड हैं, यानी 40% बच्चे ऐसे हैं जो कि यूनिवर्सिटी लेवल का एंट्रेंस टेस्ट या एग्जामिनेशन को क्लियर करके अपना पीएचडी कंप्लीट कर सकते हैं, जिसमें कि 70 मार्क्स का आपका रिटन पेपर होगा। यहाँ पे बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है 70 मार्क्स का आपका यहाँ पर लिखित परीक्षा होगी और 30 मार्क्स का आपका इंटरव्यू होगा। आप इसको क्रैक करके भी पीएचडी कर सकते हो, दोनों ही ऑप्शंस आपके पास में हैं। इसके अलावा इसी पॉलिसी में एक नया मैंडेट भी लाया गया है कि 4 वर्षीय स्नातक के बाद डायरेक्टली आप पीएचडी कर पाएंगे, आप एलिजिबल हो जाते हो। मतलब अगर आपने अंडर ग्रेजुएशन किया है 4 ईयर का और आपका 7.5 सीजीपीए स्कोर है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर पीएचडी में दाखिला ले सकेंगे। आपको कोई भी यहाँ पे एग्जामिनेशन क्वालिफाई नहीं करना है, ना ही net jrf या स्टेट लेवल का जो या यूनिवर्सिटी लेवल का जो एग्जामिनेशन होता है, ये कुछ भी आपके ऊपर में एप्लीकेबल नहीं होगा। कम से कम आपके पास में 12 और 16 क्रेडिट लाना अनिवार्य होगा। मतलब क्योंकि क्रेडिट सिस्टम चलता है यहाँ पे, जब भी आप अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हो जो मार्किंग दी जाती है तो मार्क्स के साथ साथ में आपको क्रेडिट्स भी मिलते हैं। तो अगर आपका 12 और 12 से अधिक और 16 के आसपास अगर आपका क्रेडिट है तो आप आराम से डायरेक्टली यहाँ पे एडमिशन ले पाओगे। 7.5 सीजीपीए स्कोर होना चाहिए। इसके अलावा जो नया मैंडेट यानी कि आज की डेट में 9 सितंबर को, ये देखिए ये 9 सितंबर रिसेंट लेटेस्ट पूरी इंफॉर्मेशन है, 9 सितंबर को जो अपडेट है, इस अपडेट के बारे में आपको जान के बहुत ही खुशी मिलेगी। ये अपडेट है कि देखिए, इस अपडेट में जाने से पहले आपको ये मैं बता दूं कि जो वर्तमान में जो व्यवस्था है, वर्तमान में जो कॉलेज में एडमिशन लेने का जो एक क्राइटेरिया है, मतलब अभी आप नॉर्मली क्या करते थे, आप करते थे अंडर ग्रेजुएशन 3 साल का, पोस्ट ग्रेजुएशन 2 साल का, और आपने 50-55% आपको लाने होते थे और फिर उसके बाद में आपको यूनिवर्सिटी लेवल का एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना होता था, इंटरव्यू आप देते थे, आपका सिलेक्शन होता था, आप पीएचडी करते थे। ये वर्तमान की जो व्यवस्था है ये भी जारी रहेगी। ऐसा नहीं है कि किसी व्यवस्था को खत्म करके कोई नई व्यवस्था लाई जा रही है, व्यवस्था वही है, उसमें चीजें एड ऑन किया गया है। जो 4 वर्षीय ऊपर मैंने आपको कार्यक्रम बताया ना, ये वाला, ये 4 वर्षीय स्नातक के बाद ये नया रूल है, ये नई चीज है जिसको 2022 और 23 शैक्षणिक सत्र से इसको लागू कर दिया जाएगा। तो ये तो एक अच्छी इंफॉर्मेशन है। इसके साथ में जो सबसे बेहतरीन इंफॉर्मेशन है वो ये कि अब आप अपने रिसर्च का पेटेंट भी करा सकेंगे, यानी कि पीएचडी शोधार्थियों के लिए ये राहत की खबर है कि अब उन्हें अपने थीसिस का रिसर्च पेपर प्रकाशित करना अनिवार्य नहीं होगा। पहले अगर आपको यहाँ पर एडमिशन लेना होता था किसी भी पीएचडी कॉलेज में या किसी यूनिवर्सिटी से अगर आपको पीएचडी करना होता तो, तो आपको यहाँ पे रिसर्च पेपर को पब्लिश करना पड़ता था। अब ये अनिवार्य नहीं है, इस मैंडेशन को यहाँ पर खत्म किया गया है। अब पीएचडी शोधार्थियों को थीसिस किसी भी जर्नल में छपवाने की अनिवार्यता से यहाँ पे छूट दी गई है। इसके अलावा यूजीसी की जो नई guidelines हैं उसमें ये भी कहा गया है कि जो आगामी सत्र है, यानी कि जो आपका अपकमिंग एकेडमिक सेशन है, उसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको इन नियमों के तहत छूट मिलेगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि अब आप जो भी रिसर्च करोगे उसमें अगर आप कोई भी न्यू इन्फॉर्मेशन को ऐड ऑन करते हो, कुछ भी आप नवाचार करते हो, तो उसका आप पेटेंट भी करा सकते हो जो पहले नहीं आप करा सकते थे। तो अपने काम का, अपने रिसर्च का, अपने आर्टिकल का, अपने रिसर्च प्रपोजल का, अपने थीसिस का, अपने इनोवेशन का, अपने इन्वेंशन का आप पेटेंट भी करा सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट था आज के इस वीडियो में इस नई पॉलिसी के तहत। होपफुली आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो जाते जाते लाइक करके जाइएगा, शेयर करिएगा। बताते चले कि ugc NET की complete preparation free of cost अपने ही चैनल पे डेली बेसिस में मैं आप सभी लोगों के लिए कराती हूँ। हमारे चैनल से जुड़ना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर से करिएगा। Wish you all the very best and like share करिएगा। Thank you, tata and bye.